वेरी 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 गुड मॉर्निंग, गुड आफ्टनून, गुड इवनिग एवरीवान, इस अविनाथ संचेती फ्रम नवीन क्लासेश एंड ये फांडेशन जूल 2024 एक्जाम इस नाओ नॉकिंग दी दोर, मैंने नए टॉपिक्स का मैराथन जितने भी नए टॉपिक्स इ इंट्रोड्यूस किये हैं, सिंगल एंट्री, कंपनी अकाउंट्स में बहुत सारे पोर्शन, पार्टनर्शिप में पोर्शन, GST की अकाउंटिंग, ये सारे के सारे नए टॉपिक्स का मैराथन कंड़क्त किया था, तीन तारी, दो जून को, सेकेंड आफ जून मैंने कंड फाइनल लाप है, जो फाइनल आखरी अध्याय है, जो हमें तीन-चार दिन में पुरा करना है, रिविजन करना है, लास्ट, उसको कैसे करना है, so that हम लोग अपना 20 जून को जो फाउंडेशन का एक्जाम है, अकाउंट्स का उसको बहुत अच्छी तरीके से दे सके, सबसे पहले मैं सारे ही बच्चों को ये बोलूँगा, कि फाउंडेशन लेवल पे जो अकाउंट्स का पेपर होता है, वो काफी इजी होता है, काफी मैं बोलूँगा, वो पोर्शन से आपको एक्जाम में questions वगेरा दिखाई देते हैं, जिनसे आप आप अल्रेडी familiar हो, जो आप अपने classes में कर रखे हैं, element of surprise बहुत limited होता है, तो सबसे पहले tension लेना करो बंद, अब तो आपको tension कम इसलिए भी होना चाहिए, क्योंकि जो 6 महीने, 7 महीने से आप पढ़ा ही कर रहे थे, अब बस 8 दिन और है और आपके सारी चीजे, सारे problems, सारा इतना दिन का मेहनत अब र complete करना है, रोना नहीं है, दुखी नहीं होना है, tension नहीं लेना है, stress नहीं लेना है, अच्छे से पढ़ाई करके, final revision करके हमें जाना है, अब जो हमारा accounts का exam 20 तरीक को है, जो last हमारे 3 दिन है, 17th, 18th, 19th and 20th का morning, यह हम लोग पुरा का पुरा dedicate करेंगे, सिर्फ to the subject of accounting, अभी हम लोग कोई law, कोई eco, कोई maths, कुछ नहीं पढ़ेंगे, अब सिर्फ हम लोग exam wise focus करेंगे, हर subject में, before that subject exam, अगर मेरा 20 तरीक को accounts है, मैं 17, 18, 19th और कुछ नहीं पढ़ूँगा, मैं सिर्फ accounts पर focus करूँगा, 22 को law है, तो 20 आने के बाद और 21 पुरे दिन, 22 morning सिर्फ law maths, eco में क्या होगा, law में क्या होगा, ये मेरे accounts के paper को effect नहीं कर रा चाहिए, क्योंकि accounts first exam है, and subject भी बहुत बड़ा है, इसमें आपको एक proper revision time देना चाहिए, so that, आप पूरे subject को properly revise करके, थोड़े से written practice के साथ आप जाओ, तो exam में आपको डर ना लगे, आपको panic ना हो, और first exam आपका अपने desire के हिसाब से चला जाए, before I start this session, कुछ छोटी बाते जो मैं चाहूंगा, आप ध्यान रखें जब आप last 3 दिन का revision कर रहे हैं, number one, कोई expectations, कोई targets दिवाग में नहीं रखने हैं, expectation exam wise की वहिया, मैं accounts में 90 लाओंगा, 95 लाओंगा, 85 लाओंगा, कोई expectation दिवाग म जान जोग के सिर्फ 3 दिन उसको revise करने में लगाना है, practice करने में लगाना है, number two, क्योंकि हम लोग 3 दिन का समय ले रहे हैं, हमें कोई portion छोडने की जरुरत नहीं है, हम लोग written practice भी करेंगे, हर chapter के कुछ-कुछ sums का, जैसे BRS से दो question बना लिया, एक with adjusted cash book, एक without adjusted cash book, bills of exchange में द question बना लिया, एक में accommodation bill, एक other than accommodation bill, depreciation में हमने बना लिया, एक question जहां पर purchase, depreciation, sale, वो सारे elements है, एक जहां पर factors affecting depreciation change हो रहे हैं, थोड़े बहुत हाथ से question बनाने से, exam hall में जब बैटके आप लिखने बैटते हो ना, तो आपका दिमाग और हाथ सिंक रहता है, और आप बहुत अच्छी से paper लिख सकते हो, number 3, मेरे guru ग्यान के videos को follow करना ना भूले, ये जो guru ग्यान मैंने marathon में लिया था, जो second June को मैंने लिया था, मैंने 4 से 5 guru ग्यान discuss किये थे, बहुत important जैसे, first 15 minutes of reading time को कैसे use करना है, paper tough आए, easy आए, तो किस तरीके से approach करना है, paper pattern accounts का कैसा होगा, exam में किस question में किस चीज से पूछा जाएगा, sequence किस तरीके से होना चीए, आपके attempt का, ये sorry चीजे, मैंने उस second June के marathon में discuss की थी, वो सारे के सारे videos आपको अच्छे से देखने है, वो सारे के सारे guru ग्यान्स आपको अच्छे से refer करने है, they are very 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 important, and revision, जब आप कर रहे हो final, कोई भी topic में कोई भी chapter में exist time wastage करने की जरत नहीं है, अगर आपको लगता है आप खुछ से कर पाओगे, तो खुछ से करना है, अगर आपको लगता है खुछ से कुछ topic में कुछ ध्यान नहीं आ रहा है, तो मेरे हर topic के revision video, मेरे हर topic के marathon videos already YouTube पर available है, अगर आप मेरे student हो, तो हमारी volume 2 के पीछे मैंने सारे QR code दे रखे, वो QR code scan करके आप अराम से काम कर सकते हो, videos देख सकते हो, आप मेरे student नहीं हो, तो कोई भी chapter के नाम के पीछे लिखो, अविनास संचेती, अपने आप मेरे videos आ जाएंगे और आपको videos refer करके अपना revision कर सकते हो, बट वही topic जिसमें आपको problem हो र revision, आपको marathon video revision video से नहीं करना चाहिए, आप मेरी summary book उठाए, उससे theory revision करना चालू करे, practical concept revision करना चालू करे, और उसके बाद जैसे ही chapter complete हो जाए, 2-3 question अपने हाथ से बनाओ, then move to the next chapter, बस इतना ही काम करना है आपको revision, last but not the least, जो chapter अभी तक आपने छुआ नहीं, अच्छे से practice नहीं किया है, last 3 दिन में उसको हाथ लगाने का जरत नहीं है, जैसे कोई बच्चे ने अगर NTO की classes नहीं कर रखी है, या NTO classes के बाद कभी revision ही नहीं किया था, अब revision करने बैटेगा, तो 6-7-8 गंटे waste हो जाएंगे, don't do it, leave NTO, because हमारे पास एक choice है, जो होगा देखा जाएगा, you can do one thing, खाली एक बार theory रीट करके चले जाओ, so that true, false, theory question, या कोई easy type का question है, subscription account बनाने वगेरा का, उतना आप कर सकते, ये कुछ छोटी-छोटी बात आपको ध्यान में रखनी है, जब आप अपना final revision कर रहे हो, क्योंकि आप पहली बार कोई competitive exam में बैठोगे, it is very important to understand all these things, otherwise exam hall में जाते ही, आपको एक panic attack आएगा, जिसके कारण आप हो सकते है, exam में paper प्रॉपरली ना लिख पाओ, अब, ये जो हमारे पास last 3 दिन है, 17th, 18th, 19th, और 20 तरीक कम और री, इसको हमें कैसे use करना है, मैंने विद्धी chapters आपको पुरा day का routine बता दिया है, जो आप proper coverage आपका हर दिन, proper revision आपका हर दिन schedule हो पाएगा, ऐसा नहीं होगा कि कोई दिन बहुत जादा कर ली और कोई दिन कुछ हुआ ही नहीं, proper revision हो पाएगा, इसके लिए हम लोग इस तरीके से 3 दिन को, 3 दिन में सारी चीजों को बाटेगे, 17 तरीक को आप करोगे BRS, ये एक important chapter ह हर टम में एक question आता है, capital revenue transaction, एक true false आपको 100% देखने मिलेगा, साथ ही साथ, क्योंकि depreciation chapter से इसका linkage है, तो capital revenue transaction, मेरी summary mat से खोलके, फटा-फटा आप एक बार revise करें, then join depreciation, bills of exchange, ये 4 chapter जो हमारे final account से पहले वाले portion के है, ये 4 chapter आपको day 1 में करने है, इसके बाद आप सीधा company accounts मे जाओगे जहाँ पर issue for feature of share, bonus and right issue and preference share, जो share वाला portion पूरा complete कर देना, debenture वाला portion हम लोग next day पर लेके जाएगे, तो first day में, BRS, capital revenue, depreciation, bill of exchange and company accounts का share वाला portion आपको complete करना है, second day में आप जाओगे, final accounts portion में, जहाँ inventory, final accounts, rectification, single entry, and company accounts का issue and redemption of debenture वाला portion बाकी है, वो आप second day पर complete कर होगे, final account, single entry जैसे chapter, बिना question बनाएं नहीं करने, आपको question बनाना ही पड़ेगा, मैं तो बलूँगा, सब chapter में बनाना पड़ेगा, final accounts और single entry में, जरूर हाथ से दो-तीन question बनाएं, inventory chapter में, जो inventory taking वाला topic है, उसमें भी एक-दो question अपने हाथ से बनाएं, क्योंकि वो सब अग आपको उस दिन partnership से चालू करना चाहिए, बड़ा chapter है, final accounts of partnership आपने किया, उसके दो-तीन question प्राक्टिस किये, then आप गए, reconstitution में, 4-5 question प्राक्टिस किये, dissolution में गए, peace meal में गए, क्योंकि final accounts का length बढ़ गया है, partnership का length बढ़ गया है नहीं syllabus में, मेरे को लगता है, 25 marks तक के question उ बड़ा जाधा कीजेगा, अगर कोई बच्चा अच्छे से company और partnership की बहुत धुआधार practice कर लेता है, आप देखो के 40-45 mark का paper तो सिर्फ इन दो chapter से आए, इन chapter में, please कोई stone unturned मत छोड़िएगा, practice करके जाएगा, it will be very helpful for you, जितने भी नए portions है, चाहे वो single entry हो, चाहे वो partnership के नए portion हो, company accounts के नए portion हो, सबका मेने marathon में बहुत सारा practice कराया था, आप वही questions अगर practice कर लेते हो जाएगा, आपको अलग से कोई चीज कहीं से करने की दरकार नहीं, last day पर आप क्या करोगे, जो हमारा basics वाला portion होता है, trial balance, cash book, subsidiary book, journal, ledger, जो basic वाला portion होता है, उसको एक बार practical वाला part, जो एक चार माक का question आएगा, वो cover हो जाएगा, फिर आपको theory का chapter 1 वाला portion है, जो core theory है, वो theory आपको revise करके अपने exam hall में जाना है, तो basics में आपको 1-5 गंटे का time देना है, फिर जितना बचा हुआ time है, 2-5 गंटा, वो अब 2-5 गंटा आप theory को दोगे, theory सिर्फ reading करत आए आपको past track theory का, जहाँ पे 1-5 गंटे में मैंने chapter 1 को पूरा theory cover किया है, अगर आप वो देख ले हो, तो 100% sure है, उसी के अंदर से आपको question देखने मिलेगा, तो अगर आप वो video अच्छे से एक बार सुन भी लेते हो, 1-5 गंटा, खाली book सामने कोल के वो video सुन लेते हो, त 100% question उसी से आएगा, बहुत easily theory को answer कर पाओगे, इस तरीके से 17, 18, 19 और 20 तरीक को आप अपना पूरा का पूरा revision schedule करोगे, अपने accounts के paper का, expectation कुछ नहीं रखना है, hard work पे focus करना है, कि मैं मैं मैंनत करूँगा, अब exam में 70, 80, 90, वो मेरे हाथ में नहीं है, मेरे हाथ में है कि मै तीन दिन में जितना अच्छे से revise कर सकूँ, जितने मैं questions cover कर सकूँ, ताकि मैं exam को अच्छे से अच्छी तरीके से लिख सकूँ, तो हम लोग कोई expectation लेके नहीं जाएंगे, exam hall में जितना हमको आएगा, अच्छे से करके आएंगे, जो नहीं आएगा, उसको try बेशप पूरे के पूरे accounts के revision को मेरे को लगता है, वो properly accounts के subject को revision कर भी पाएगा, और अच्छी तरीके से वो अपने exam में paper में score कर पाएगा, मैं इस video के description में, marathon video की link, theory video की link, ये सारी link attest कर रहा हूं, attach कर रहा हूं, जिन बच्छों को भी देखना है, वो इसी video के description से सारी link उनको मिल जाएगी, done, attention मत लेना, all the best to all of you, exam आपका बहुत अच्छा जाएगा, paper आपका बहुत easy आएगा, हाँ, accounts में वो लोग सिर्फ एक ही करते, थोड़ा सा हो सकता है, lengthy कर दे paper को, तो हम पहले चोटे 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 चीजे complete करेंगे, फिर उसके बाद बड़े questions में जाए करेंगे, so that अमसी 95 में attend कर सके, हम अच्छा मांक score कर सके, इस तरीके से तीन दिन में आपको revision करना है, all the best to all of you, take care, and exam में फोड पढ़ के आना, thank you so much everyone, bye-bye.